Hello my lovelies, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे। आज का वीडियो आप लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है। जानने के लिए वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो शुरू हो उससे पहले एक सब्सक्राइब तो मेरे चैनल को कर ही दीजिए फॉर दोज हेल्पफुल वीडियो। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है हमारे हाथ से हमारी बहुत फेवरेट कॉस्मेटिक आइटम गिर के चूर चूर हो जाती है, जैसे कि कोई कॉम्पैक्ट, कोई ब्लशर या कोई highlighter, ठीक है। तो उसको फिक्स कैसे करना, क्या हम उसको फेंक दें, क्या करें, ठीक है। बट नहीं, हम घर पे इसको फिक्स कर सकते हैं और आज के वीडियो में मैं यही आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। मुझे जैसे कि ये वी प्रोडक्ट मिला था एन वाई बे का, ये शिमर है, highlighter है, शाइन एंड शिमर। मुझे ये कुछ इस हालत में रिसीव हुआ था, इतने पथेटिक हालत में रिसीव हुआ। आप देख सकते हो कि डब्बे के इर्द गिर्द चारों तरफ वो highlighter पाउडर बन चुका है और वो बाहर बाहर निकला हुआ है, मेरे सारे हाथों पे लग रहा है। तो आज के वीडियो में इसी को फिक्स करके आपको बताऊंगी। मैंने ये प्रोडक्ट वापस नहीं लौटाया, रिटर्न में नहीं दिया, इसलिए क्योंकि मुझे इसको फिक्स करना था और मैंने सोचा जब मैं ये फिक्स कर ही रही हूँ तो क्यों ना मैं अपने सारे दोस्तों के साथ इसको शेयर करूँ, ताकि उनका भी अगर कोई फेवरेट प्रोडक्ट टूट जाए तो उसे फेंके नहीं, घर पर ही जोड़े। तो लेट्स बिगिन। तो जी, इसको फिक्स करने के लिए पहले मैं एक छोटा सा ट्रे ले रही हूँ, कुछ भी एक प्लेट जैसा आप रख लें ताकि जो भी पाउडर प्रोडक्ट है वो गिरे तो इधर उधर ना फैले, चदरें ख़राब ना हो, टेबल ख़राब ना हो, ठीक है। और ये आप देख सकते हो एन वाई बे का highlighter है, ये मैं आपको खोल कर दिखा रही हूँ। लोगों को टूटा प्रोडक्ट रिसीव होता है गाइस, मुझे टूटा नहीं, मुझे बिल्कुल चूरा चूरा प्रोडक्ट रिसीव हुआ। ये देखो क्लोज लुक मैं आपको दिखा रही हूँ। इतने वर्स्ट हालत में आज तक मुझे कोई प्रोडक्ट रिसीव नहीं हुआ, टुकड़े नहीं हैं, बिल्कुल पाउडर फॉर्म में है। तो मैंने इसको वापस नहीं किया, मैंने सोचा मैं इसको फिक्स करूंगी और आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, ठीक है। तो हम ये प्रोसेस शुरू करते हैं। एक छोटा सा ब्रश ले लीजिए, किसी भी तरह का, अगर आपके पास मेकअप ब्रश है, ठीक है, नहीं तो कोई पेंटिंग ब्रश बच्चों का घर पे पड़ा हो वो ले लीजिए। और इस तरह से मैं यहाँ कंटेनर को साफ़ करूँगी, ठीक है। पहले तो जितना इधर उधर लगा हुआ है ना, वो एक ब्रश की मदद से समेट लेना है प्रोडक्ट को। मैं ऐसे समेट रही हूँ, बिल्कुल ऐसे ही करिएगा जैसे मैं कर रही हूँ, ठीक है। और इसको फिक्स करने के लिए ना हम कोई अल्कोहल यूज़ नहीं करेंगे, कोई स्पिरिट यूज़ नहीं करेंगे, ठीक है। बहुत ईजी वे में मैं आपको दिखाऊंगी। और अब क्या है, अगर आपको टूटा प्रोडक्ट रिसीव हुआ है तो ब्रश के एंड से ना इस तरह से उसको फर्दर पाउडर बना ले। मेरे तो देखो ऑलरेडी खुशकिस्मती है कि मुझे इस तरह पाउडर प्रोडक्ट मिला है, फिर भी थोड़े बहुत थे तो मैंने सोचा चलो इसको एकदम आप लोगों को दिखाने के लिए इस तरह से कैसे इसको प्रेस करना है वो मैं आपको दिखा रही हूँ, ठीक है। हमने समेट लिया सारा प्रोडक्ट। अब हमको चाहिए एक मेकअप फिक्सर। किसी भी तरह का मेकअप फिक्सर आप ले सकते हो, सस्ता महंगा कैसा भी, ठीक है जी। अब इसको हमने थोड़े से डिस्टेंस से इसके ऊपर स्प्रे करना है, ठीक है। पास से इसको स्प्रे नहीं करना, थोड़े डिस्टेंस से इसको स्प्रे करना है। अब मैंने इसके ऊपर बिछाया है एक टिश्यू और एक चम्मच के बैक साइड की मदद से हल्के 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 प्रेशर देना है, ठीक है। हल्के हल्के प्रेस करना है, फर्म प्रेशर देते हुए इसको प्रेस करना है हमने। और नैपकिन के साइड्स बदल बदल के आप इस काम को करें। टोटल तीन से चार बार इस तरह से आपको करना है। हल्का हल्का प्रेशर देते हुए आपने चम्मच को, प्रोडक्ट को दबाना है। अब देखिए टिश्यू हटाने के बाद ये कुछ इस तरह से हो गया है, आपको दिख रहा होगा, ठीक है। इसकी शक्ल सूरत पर मत जाइए, आपका प्रोडक्ट फिक्स करना है वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और वो मैं आज आपको करके दिखाऊंगी, ठीक है जी। सेम टिश्यू से अब पूरे कंटेनर का साइड जो है वो हम क्लीन कर लेंगे। टिश्यू की मदद से साइड्स ऑफ द पैन, ढक्कन वगैरह सारा कुछ अच्छे से साफ़ कर लेंगे ताकि पूरा प्रोसेस जो है नीट एंड क्लीन लगे, आपके दिल को भी तसल्ली मिले कि हाँ जी मेरा प्रोडक्ट वापस से अच्छा अच्छा नया नया सा हो गया। अच्छे से साफ़ कर लेने के बाद लो जी ये हो गया हमारा प्रोडक्ट बिल्कुल नया जैसा था वैसा, है ना। चकाचक से साफ़ कर दिया। इसकी शक्ल देखो पहले की तरह बिल्कुल स्मूथ वगैरह तो नहीं होगी, बट हाँ अगर आप अच्छे से प्रेस करोगे तो हो जाएगी। बट ये शक्ल भी कुछ बुरी नहीं है, क्यों टन टन लग रहा है ना बढ़िया सा। इस तरह से आप अपना highlighter फिक्स कर सकते हो। अब मैं इसका आपको दिखाऊंगी भी कि ऐसा नहीं कि इसको जैसे ही पलटो तो सारा गिर जाएगा, ठीक है। अच्छे से सेट हो गया है, बिल्कुल बढ़िया से फिक्स हो गया है। अब आप इसको पहले की तरह यूज़ कर सकते हो। ये देखो मैं इसको पलट के आपको दिखा रही हूँ, ये डब्बे से नहीं गिरेगा। और मैं इसका पिगमेंटेशन भी आपको चेक करा रही हूँ। ये देखो फिंगर की मदद से कलर पिक करके पिगमेंटेशन में कोई कमी नहीं है, जैसा ये पिगमेंटेड पहले था बिल्कुल उतना ही ये पिगमेंटेड है, उतना ही अच्छा है। तो दोस्तों इसी तरह से आप अपना पसंदीदा कॉम्पैक्ट, अपना highlighter, अपना ब्लशर, अपना कोई भी आई शेडो बिल्कुल इसी तरह से फिक्स कर सकते हो, ठीक है। पहले की तरह चकाचक एकदम टिच बन के तैयार हो जाएगा सिर्फ एक मेकअप फिक्सर की मदद से, ठीक है। कई बार आपके पास टूटा हुआ प्रोडक्ट मिलता है। अब देखो कई बार बहुत महंगा प्रोडक्ट भी आता है, ये दो सौ पैंतीस रुपये का था। बात यहाँ दो सौ पैंतीस रुपये की नहीं है, बात है कि कोई चीज़ आपने दिल से ख़रीदी और वो आपको टूटी हुई मिले या आपके हाथों से गिर के टूट जाए तो उसको फेंक देते हैं लोग अक्सर कि भाई अब इसको क्या करें हम। बट इस वीडियो के बाद I am sure आपको काफ़ी हेल्प मिला होगा और आप अपना पसंदीदा प्रोडक्ट फेंकोगे नहीं और इस वीडियो को देख करके अपने प्रोडक्ट्स को फिक्स करोगे और मुझे याद भी करोगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना, बहुत हेल्पफुल वीडियो है। इंस्टा पर मुझे फॉलो करना चाहो, मेरा हैंडल आपको स्क्रीन के ऊपर दिख जाएगा। And if you are wondering कि मेरे हाथ इतने अच्छे क्यों लग रहे हैं, हाल फिलहाल मैंने गर्मियों में हाथों को नरम, गोरा, मुलायम कैसे बनाएं वो वीडियो भी पोस्ट किया है, लिंक मिल जाएगा, चेकआउट करना चाहें तो चेकआउट कर सकते हैं। Thank you so much for watching. I see you guys in my next video. Till then keep loving, keep supporting and keep watching my videos. Bye bye.